हेलो एवरीवन, मैं mithun singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। फाइनली मैं हिंदी में current affairs लेकर आ चुका हूं। इंग्लिश में जिन्होंने current affairs देखा है, याद रखिएगा कुछ क्वेश्चन यहाँ पे नए ऐड किए गए हैं, तो उनके लिए भी ये फ्रूटफुल होगा। वीडियो अगर आप पूरा देखोगे आपको पता चल जाएगा कि कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन इसमें इंक्लूड किए गए हैं। तो चलिए आज की वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं और आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा क्वेश्चन ऑफ the day का आंसर जरूर कीजिएगा अगले वीडियो में अपना नाम देखने के लिए। वीडियो की शुरुआत आपके विनर्स के नाम के साथ की जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास। हाल में ही विश्व बचत दिवस यानी कि वर्ल्ड सेविंग डे सेलिब्रेट किया गया है। आपको बताना है उसकी तारीख क्या है, 29 अक्टूबर, 31 अक्टूबर, 30 अक्टूबर। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वह हो जाएगा 31 अक्टूबर। अब आप बोलोगे चलो ठीक है 31 अक्टूबर तो इसका आंसर हो गया। 31 अक्टूबर को कुछ और चीज़ों को सेलिब्रेट किया जाता है इंडिया में जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब क्या-क्या सेलिब्रेट किया जाता है? राष्ट्रीय एकता दिवस, जो कि हमारे पूर्व जो उप प्रधानमंत्री रह चुके हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल, उनके जन्म दिवस पर यह राष्ट्रीय एकता दिवस को हम लोग भारतवासी मनाते हैं। विश्व शहर दिवस भी 31 अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है, यानी कि 31 अक्टूबर को तीन चीज़ों को आपको याद रखना है, विश्व बचत दिवस, राष्ट्रीय एकता दिवस और विश्व शहर दिवस। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हाल में ही आपदाओं से निपटने के लिए कौन सा राज्य आपदा प्रबंधन योद्धा तैयार करेगा? बिहार, आसाम, ओडिशा या महाराष्ट्र? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वह हो जाएगा ओडिशा। ओडिशा ने ये काम करने का बीड़ा उठाया है। ओडिशा के चीफ मिनिस्टर का नाम क्या है? नवीन पटनायक। याद रखिएगा नवीन पटनायक रेलवे का जो एल्युमिनियम वाला रूप है उसे सबसे पहले ओडिशा में ही भुवनेश्वर में जो है इसका इनॉग्रेशन किया गया था। भारत के रेल में जो मिनिस्टर हैं, भारत के रेल मंत्रालय के जो मुखिया हैं, उनका नाम क्या है? अश्विनी वैष्णव। उन्होंने इसको जो है इनॉग्रेट किया था, यानी कि उद्घाटन इसका किया था। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हाल में ही भारत ने किस देश को हराकर सुल्तान जोहर कप 2022 जीता है? क्वेश्चन देखिए मैं आपको बताता हूँ। सुल्तान जोहर कप ना, सुल्तान जोहर कप मलेशिया में आयोजित किया जाता है। याद रखिएगा हर साल ये मलेशिया में आयोजित किया जाता है और मलेशिया में आयोजित होने वाले सुल्तान जोहर कप को इंडिया ने 3 बार जीता है और ये आख जो अभी हाल में रिसेंट में हुआ था इसे भी इंडिया ने ही जीता था। किसको हराकर जीता था? तो ऑस्ट्रेलिया को हम लोगों ने हरा दिया था। किसे हराया था? ऑस्ट्रेलिया को। याद रखिएगा ये अंडर 21 की बात हो रही है, यानी कि 21 साल से कम वाले जो भी खिलाड़ी थे इसमें शामिल हुए थे। याद रखिएगा इस बात को। ऑस्ट्रेलिया से एक और चीज़ को याद रख लेना है, ऑस्ट्रेलिया का कैपिटल क्या है? ऑस्ट्रेलिया का कैपिटल है कैनबेरा, याद रखिएगा, आप लोगों को याद होगा। नीचे आप देखिए क्वेश्चन ऑफ द डे में आप लोगों से क्वेश्चन पूछने की बारी आ चुकी है। ऑस्ट्रेलिया के वनडे टीम के कप्तान का नाम आपको नीचे कमेंट में बताना है। The captain of Australia in ODI, नीचे कमेंट करके बताइए। दूसरा सवाल आपसे ये पूछा जा रहा है, ऑस्ट्रेलिया के करंट प्रेसिडेंट कौन है? नीचे कमेंट करके इसका भी जवाब आपको देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। हाल में ही बांग्लादेश फिल्म महोत्सव के चौथे संस्करण का उद्घाटन कहाँ हुआ था? ढाका में, काठमांडू में, कोलकाता में या इनमें से कोई नहीं? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा कोलकाता में। जी हाँ, अगर आपको लग रहा है कि ये इंडिया में नहीं हो सकता है तो गलती आपकी है। कोलकाता में इसका उद्घाटन किया गया था। कोलकाता में ऑस्ट्रेल ये जो बांग्लादेश है इसकी टोटल सैंतीस फिल्मों को यानी कि सैंतीस मूवीज़ को यहाँ पे जो है रिलीज़ किया गया था, इसे दिखाया गया था बांग्लादेश फिल्म महोत्सव में, जो कि बांग्लादेश के द्वारा वहाँ के डायरेक्टरों के द्वारा बनाया गया था। ये महोत्सव कब से कब तक चलेगा? उनतीस अक्टूबर से लेकर ये चलेगा दो नवंबर तक। सारी बातें क्लियर हो गई होगी, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, हाल में ही किस राज्य के रंजन गांव में इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर विकसित किया गया है? रंजन गांव एक गांव का नाम है, वहां पे इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर को विकसित किया गया है। गुजरात में, महाराष्ट्र में, हरियाणा में या फिर नन ऑफ दीज. तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, महाराष्ट्र में ये आयोजित किया गया था। अगर महाराष्ट्र की बात करें हम लोग तो महाराष्ट्र के जो चीफ मिनिस्टर हैं यानी कि मुख्यमंत्री, उनका नाम है एकनाथ शिंदे। क्या नाम है इनका? एकनाथ शिंदे, याद रखिएगा इस बात को। और महाराष्ट्र के बारे में एक और चीज़ याद रख लीजिए, शायद एग्जाम में आपसे पूछ ही ले। संपत्ति को पंजीकृत करने को यानी कि जो, जो आपकी संपत्ति है उसे डिजिटलाइजेशन यानी कि उसे जो है डिजिटलाइजेशन किया गया है महाराष्ट्र में पहली बार। पूरे भारत में ये पहली बार कहाँ हो रहा है? महाराष्ट्र में। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, Luiz Inacio Lula da Silva किस देश के नए राष्ट्रपति यानी कि प्रेसिडेंट बने हुए हैं? तो याद रखिएगा ये ब्राज़ील के नए राष्ट्रपति बन चुके हैं। ब्राज़ील की कैपिटल की अगर बात की जाए तो ब्राज़ीलिया यहाँ की कैपिटल है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल में ही केंद्रीय शिक्षा मंत्री जिनका नाम है धर्मेंद्र प्रधान ने कहा दूसरे राष्ट्रीय मॉडल वैदिक का इन्होंने यहाँ पे उद्घाटन किया है। कहाँ पे इन्होंने उद्घाटन किया है ये जवाब देना है। देहरादून, मुंबई, पुरी या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा पुरी। दूसरी स्कूल है पुरी में जिसे धर्मेंद्र प्रधान के द्वारा उद्घाटन किया गया था। पहला स्कूल के बारे में अगर पूछा जाए आपसे तो याद रखिएगा पहला स्कूल जो था वैदिक स्कूल वो था कहाँ पे? उज्जैन में। कहाँ पे? उज्जैन में। एक और बात मैं आपको बता दूं, अब ये वैदिक स्कूल का क्या काम है? ये वेदों का प्रचार प्रसार करने के लिए ऐसे स्कूलों का जो है उद्घाटन किया जा रहा है, ऐसे स्कूल को, स्कूलों का निर्माण किया जा रहा है वेदों का प्रचार प्रसार करने के लिए। आगे बढ़ते हैं। हाल में ही किस राज्य में स्थित सिमलुगु गुफा को पहली भारतीय भू विरासत साइट के रूप में मान्यता मिली है? लद्दाख, मेघालय, हिमाचल प्रदेश या इनमें से कोई नहीं? तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा मेघालय। और मेघालय की जो राजधानी है ये भी याद रखिएगा, ये क्या है? शिलोंग। शायद ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, बहुत इजी क्वेश्चन है बट फिर भी आप लोगों को याद रख लेना ही चाहिए। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हाल में ही फीफा अंडर 17 विश्व कप, जो महिला विश्व कप है, किसने जीता था? हाल में ही फीफा अंडर 17 की बात हो रही है तो इसे जीता था, यहाँ से देख सकते हो आप, इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा स्पेन। क्या हो जाएगा? स्पेन। और किसे हराकर जीता था ये पूछ दिया जाए तो याद रखिएगा कोलंबिया। किसे हराकर जीता था? कोलंबिया को हराकर इन्होंने जीता था। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। किस राज्य सरकार ने समान नागरिक संहिता लागू करने की के लिए जो एक समिति का गठन किया है? केरल ने, गुजरात ने, महाराष्ट्र ने या फिर हरियाणा ने? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा गुजरात। गुजरात ने समान नागरिक संहिता लागू करने की घोषणा की है और इसके लिए इन्होंने समिति का भी गठन कर दिया है। और आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 11 की ओर। हाल में ही भारतीय नौसेना ने किस देश के साथ प्रथम त्रिपक्षीय अभ्यास में भाग लिया है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा तंजानिया। क्या हो जाएगा? तंजानिया में इन्होंने जो भाग लिया है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंडियन ओशियन में पड़ने वाला ये देश है। आगे बढ़ते हैं। हाल में ही किस देश ने अपनी नई राष्ट्रीय सुरक्षा नीति जारी करी है? रसिया ने, अमेरिका ने, चाइना ने या फिर किसी ने नहीं? तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अमेरिका। अमेरिका को यूएस भी कहा जाता है, याद रखिएगा आप लोग। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हाल में ही वर्ष 2022 में नौसेना कमांडरों के सम्मेलन के दूसरे चरण की शुरुआत कहां से हुई है? जयपुर, कोलकाता, नई दिल्ली। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा नई दिल्ली में इसे जो है इसका उद्घाटन किया गया था। आगे बढ़ते हैं। हाल में ही कौन से जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के सिविल सोसाइटी के अध्यक्ष के रूप में इनकी नियुक्ति हुई है? एम अमृतानंद मई, केतकी प्रसाद, संगीता त्यागी या नन ऑफ these. तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा एम अमृतानंदमयी के द्वारा यह है, इनको जो है नियुक्त किया गया है सोसाइटी का अध्यक्ष। यहाँ से आप इनकी फोटो भी देख सकते हो और ये आध्यात्मिक नेता रह चुकी है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की ओर। हाल में ही किस देश के सबसे सतत तेल और गैस कंपनी के रूप में मान्यता मिली है? भारत के देश में जो है, एक्चुअली भारत देश ही हम लोगों का देश है, आपको बताना है कि किस कंपनी को यहाँ पे मान्यता मिली है। तो BPCL is the right answer और इसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन में की गई थी।
और इसका मुख्यालय अगर आपसे पूछ लिया जाए तो याद रखिएगा इसका मुख्यालय आपको कहाँ मिलेगा, मुंबई में मिल जाएगा। चलिए आखिरी क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। हाल में ही कौन सा देश भारत का सातवां सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार यानी कि बिजनेस पार्टनर बन चुका है, ट्रेडर बन चुका है? तो देखिए सबसे पुराना दोस्त हमारा रसिया, जिन्होंने हमारी थिक एंड थिन में जो है मदद करी है, यानी कि बहुत ही मुसीबत में मदद किया है। रसिया हमारा सातवां पार्टनर बन चुका है। आखिरी में आप लोग आ चुके हो तो कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिख दें, आप लोगों के हौसला से ही हौसला मिलता है मुझे, तो नीचे हौसला अफजाई जरूर करें, जय हिंद जरूर लिखें। जाते जाते आखिरी में बता दूं, तीन सौ निन्यानवे रुपये में आप मेरे हैंड रिटन नोट्स एक्वायर कर सकते हो, आपको मिल जाएगा K V S P R T, T G T और पी जी टी के लिए। पहली बात। दूसरी बात, निन्यानवे रुपये में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप मुझसे एक्वायर कर सकते हो। आपने वीडियो को यहाँ तक देखा, इसके लिए आपका तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया।